जैसा कि आपको पता है कि मेरे चैनल में thousand subscriber and four thousand hours का जो वॉच टाइम क्राइटेरिया है यूट्यूब मोनेटाइजेशन का वो कंप्लीट हो गया है। तो मैंने आपको पूछा था गाइस कि वीडियो बनाऊँ कैसे अप्लाई करते हैं मोनेटाइजेशन के लिए, तो आप सभी ने मुझे हाँ कहा था और बनाने के लिए बोला था। तो गाइस आप लोगों के लिए 2021 में मोनेटाइजेशन के लिए कैसे अप्लाई करते हैं इसके बारे में मैं आप इस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखना गाइस, क्योंकि 2021 में बहुत कुछ चेंजेस हुए हैं थोड़े बहुत। जहाँ पे आपको पता है गाइस कि अभी youtube भी बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है, जहाँ पे डिस्क्रिप्शन अबाउट सब अलग टाइप का दिखता है, शॉर्ट्स वगैरह भी ऐड हुए हैं, तो उसकी वजह से बहुत कुछ यहाँ पे चेंज भी हुआ है। तो गाइस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना।
सो hey guys, इस वीडियो में मैं आपको कैसे मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं जब 4000 घंटा का वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद मैं आपको mobile में कैसे अप्लाई करते हैं ये बताऊंगा गाइस, क्योंकि कोई भी यूट्यूबर mobile में नहीं बताता है, वो बोल देता है कि डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लो अपने जो है mobile को, और हम जो है लैपटॉप से बता रहे हैं, मतलब तो वही है। लेकिन ऐसा नहीं है गाइस, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, टाइपिंग में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। सारा कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और हर किसी के पास आज के डेट में mobile ही होता है, हर किसी के पास लैपटॉप अवेलेबल नहीं होता। जैसा कि मेरे पास भी लैपटॉप नहीं है, इसलिए मैं mobile से आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा।
आपको अप्लाई का बटन दिख रहा होगा, अब हम यहाँ पे अप्लाई का बटन टैप करते हैं। फिर उसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे गाइस जो इंटरफेस है इस टाइप का दिखता है। क्योंकि गाइस यहाँ पे आपको दिख रहा है तो मैं आपको बता दूँ कि ये जो इंटरफेस है गाइस, यहाँ पे तीन स्टेप होते हैं। फर्स्ट स्टेप एकदम नॉर्मली जो है वो कंप्लीट हो जाता है, सेकंड में जो है थोड़ा बहुत फॉर्म हम लोग फिल करना होता है, और सेकंड ऑटोमेटिक डन होता है अगर आपने सब कुछ सही किया। उसके बाद गाइस थर्ड जो है वो ऑटोमेटिक चले जाता है। तो फर्स्ट स्टेप यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब हम यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में जाएंगे, कैसे अप्लाई करते हैं मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे mobile से जैसे ही आप फर्स्ट स्टेप में स्टार्ट करेंगे तो आप यहाँ पे ऐस, आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसको सिर्फ हम लोग को एग्री करना होता है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एग्री का बटन, तो इसको सिर्फ हम लोग को एग्री करना होता है गाइस। एग्री करने के बाद हम लोग को जो है एग्री करने के बाद जो है जो आगे बढ़ जाता है इस स्टेप में, और कुछ भी नहीं है। चाहे तो आप ये सारे जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको पढ़ सकते हैं बहुत अच्छे से, क्या क्या लिखा हुआ है, क्या क्या क्राइटेरिया। वैसे ही वैसे भी गाइस सबको इस बारे में पता होता है, जो भी youtube में आया है सब कुछ पहले पता करता है, उसके बाद ही youtube में वीडियोस बनाना स्टार्ट करता है। तो मुझे नहीं लगता ये सारे चीज़ जो है वो पढ़ने की हम लोग को ज़रूरत है। तो यहाँ पे गाइस हम लोग क्या करते हैं, जल्दी से इसको एग्री करके नेक्स्ट जो है उस स्टेप में चले जाते हैं। तो यहाँ पे गाइस पहले से टिक है, अब सेकंड वाला हम लोग ऊपर वाला टिक करके अब जो है नेक्स्ट कर देते हैं यहाँ पे। तो नेक्स्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली गाइस जो ये वाला जो आप देखेंगे अभी डन होने वाला है तुरंत। तो अभी देखते हैं गाइस, थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेता है, आपके साथ भी ऐसा होगा।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है वो अपना डन हो गया है ऑटोमेटिक। उसके बाद गाइस अब हम लोग यहाँ पे अब इसके बाद सेकंड जो स्टेप है उसको स्टार्ट करेंगे। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो चेंज हुई हैं और यहाँ पे फॉर्म वगैरह भी थोड़े बहुत फिल करने होते हैं। यहाँ पे मैं आपको ये सारे कुछ आपको बताऊंगा क्या करना है, कैसे करना है, सब कुछ आपको यहाँ पे क्लियर होने वाला है। गाइस यहाँ पे आप सेकंड स्टेप देख सकते हैं, इस वाला हम लोग अब इस वाले जो ऑप्शन है इसको पूरा करेंगे, इस फॉर्म को हम लोग पूरा फिल करेंगे। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं जैसे ही आप यहाँ पे स्टार्ट बटन को क्लिक करेंगे उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको पूछा जा रहा है गाइस कि क्या आपके पास पहले से गूगल adsense अकाउंट है या फिर नहीं है। अगर नहीं है तो नो करना है गाइस, अगर है तो यस करना है। और जनरली किसी के पास भी adsense अकाउंट नहीं होता है, कोई भी नहीं बनाता है, अगर कोई जान जानता है वही बनाता है, जैसा मैं मैं भी नहीं जानता था तो मैंने भी नहीं बनाया है। और यहाँ पे adsense अकाउंट जो है हम लोग नहीं बनाते तो नो करते हैं। अब यहाँ पे गाइस जो भी हमारा ईमेल आईडी है जिसके थ्रू हम लोग को adsense अकाउंट बनाना है उसको यहाँ पे हम लोग को सेलेक्ट कर लेना है गाइस कि कौन से ईमेल आईडी से हम लोग को adsense अकाउंट बनाना है। मैं रिकमेंड करता हूँ कि गाइस कि जिस ईमेल आईडी से आपका youtube चैनल है उसी ईमेल आईडी से ही बनाइए, क्योंकि जो आपका adsense अकाउंट है वो सिक्योर रहेगा, क्योंकि आपको पता है वो वाले ईमेल आईडी हम लोग को किसी को भी शेयर नहीं करने हैं, जहाँ पे हमारा जो है youtube अकाउंट ये सब हैक होने का डर रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ कुछ आपको पूछेगा get more about AdSense, yes send me.
आपको पूछ रहा है इसकी आपको कस्टमाइजेशन का मेल वगैरह चाहिए या फिर नहीं चाहिए, तो आपको यहाँ पे यस करना है कभी भी। उसके बाद अब हम लोग को अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, यहाँ पे कौन सा कंट्री है हमारा। तो पहला स्टेप आपको पता चल गया होगा। और उसके बाद गाइस अब हम लोग को यहाँ पे कंट्री जो है वो सेलेक्ट करना है। तो गाइस हम लोग इंडियन है तो अब अपना कंट्री इंडिया जो है वो यहाँ पे ढूंढ के सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखते हैं गाइस कितनी दूर मिलता है। यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी कीबोर्ड वगैरह का ऑप्शन नहीं है कि हम लोग टाइप करके ले लेंगे। तो ये सारी प्रॉब्लम फेस होती है हम लोग को, जहाँ पे नीचे स्वाइप करके जो है इंडिया को सेलेक्ट करना है हम लोग को। अब यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लिए नीचे में, इसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो ये सारा कुछ गाइस हम लोग को यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है, उसके बाद ही आगे बढ़ेगा जो फॉर्म है, अगला बड़ा सा फॉर्म खुलने वाला है। तो इसको यहाँ पे यस कर देना है। अगर आपको पढ़ना है तो ये सब आप पढ़ सकते हैं, अगर आपके पास टाइम है। अगर आपको नहीं पढ़ना है तो कोई ज़रूरी नहीं है गाइस इसको पढ़ना। आपको yes I have read and accept the agreement इसको आपको टिक कर लेना है। देन उसके बाद क्रिएट अकाउंट में है वो वहाँ पे टैप कर देना है। टैप कर लेते हैं कि हम लोग पढ़ लिया है अच्छे से। अगर आपको पढ़ना है तो आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, मैं आपको दिखा दिया हूँ। अब यहाँ पे अगर इस क्रिएट अकाउंट में हम लोग को टैप करना है, उसके बाद कैसा इंटरफेस खुलेगा मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे।
तो गाइस थोड़ा सा टाइम लेता है बफरिंग में और मेरे यहाँ का नेटवर्क भी थोड़ा स्लो है। तो यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड में जो एरो आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको टैप करते जाना है। एरो में कुछ भी यहाँ पे नहीं करना है आपको, एरो में बस टैप करते जाना है, आगे बढ़ते जाना है। यहाँ पे कुछ कुछ आपको दिखाएगा जिसको आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, बाकी गेट स्टार्टेड आप कर देंगे, उसके बाद जो है फॉर्म हम लोग का ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे गाइस अकाउंट टाइप आपका क्या है ये पूछने वाला है सबसे पहले। अगर आप पर्सनल यूट्यूबर हैं, कोई बिजनेस वगैरह आपका नहीं है, तो आपको इंडिविजुअल ही रखना है गाइस हमेशा। तो आप यूट्यूबर हैं तो आप इंडिविजुअल ही रखना, मैं भी इंडिविजुअल रखा हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे नेम गाइस आपके आपका चैनल का जो नेम है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि चैनल का नेम यहाँ पे नहीं लिखना है। यहाँ पे बहुत लोग बहुत ज़्यादा गलती करते हैं, तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ गाइस कि यहाँ पे देखो मेरे चैनल का नाम Berojgar Tech है, तो यहाँ पे मैं ऑटोमेटिक आ गया चैनल का नाम। लेकिन यहाँ पे गाइस आपको इसको मिटा के अपना नाम लिखना है, आपका जो नाम है नाम है डॉक्यूमेंट में, या फिर आप जिसके नाम से जो अपना adsense अकाउंट बनाना चाहते हैं, मतलब जिसके अकाउंट में आपका पैसा आएगा, अकाउंट में बैंक अकाउंट का जो पैसा आने वाला है वो वाला आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट देना है। जैसे अगर आप अपने पापा के नाम से कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अपने पापा का नाम लिखना है। मेरा नाम विनय जायसवाल है, मैं अपने अकाउंट से ही कनेक्ट कराना चाहता हूँ तो ये मेरा नाम है, मैंने अपना नाम यहाँ पे लिख दिया है, डॉक्यूमेंट में जैसा है वैसा लिख दिया है। उसके बाद गाइस हम लोग यहाँ पे अब एड्रेस वगैरह जो है वो इसको यहाँ पे हम लोग फील कर लेंगे अच्छे से। और हो सके तो गाइस यहाँ पे आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दे देना जो एड्रेस लाइन टू है वहाँ पे। और यहाँ पे टाउन सिटी वगैरह आप सब कुछ खुद से कर सकते हो। और यहाँ पे गाइस आपको स्टेट कोड वगैरह आपको मांगेगा, जो पिन कोड होता है वो सब आपको मांगे मांगेगा। गाइस यहाँ पे क्या कुछ चेंज हुआ है मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस कि पहले यहाँ पे फ़ोन नंबर देने का ऑप्शन नहीं आता था। यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं, पहले आप किसी भी यूट्यूबर का वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पे फ़ोन नंबर डालने का ऑप्शन पहले नहीं आता था। मेरे को आपको बताना था गाइस कि यहाँ पे फ़ोन नंबर डालने का ऑप्शन नहीं आता था, पहले हम लोग एड्रेस लाइन में डालते थे। तो आपको सेकंड जो एड्रेस लाइन है वहाँ भी फ़ोन नंबर डालना है और यहाँ पे भी अपना ऑप्शनल फ़ोन नंबर डाल देना है गाइस, ताकि अगर वो वाले नंबर में फ़ोन ना लगे तो ये वाले में लग जाए। आप चाहें तो दूसरा फ़ोन नंबर डाल सकते हैं या फिर सेम वही वाला फ़ोन नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो वगैरह अच्छे से चेक कर लेना है गाइस, अच्छे से एक बार कि सही शॉर्ट आपने सब कुछ डाला है या फिर नहीं डाला है। सिंपल सा एड्रेस प्रूफ ही देना है और कुछ नहीं देना है गाइस। उसके बाद सबमिट का बटन मैंने टाइप कर दिया। अब देखते हैं गाइस थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और ये डी रीडायरेक्ट कैंसिल ये सब बटन आएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ भी टैप नहीं करना है गाइस, रीडायरेक्ट वगैरह कुछ भी टैप नहीं करना है। मैंने देखा है कुछ youtubers ने रीडायरेक्ट को टैप करने को बोलता है, ऐसा कुछ नहीं करना है, आपको चुपचाप रहना है, आपको अपने आप जो होना है वो होगा। आपको बस यहाँ पे जो YouTube स्टूडियो है उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे कोई भी बटन आपको टैप नहीं करना है, रीडायरेक्ट या फिर कैंसिल, अपने आप वो रीडायरेक्ट होगा जो भी होने वाला है। सब कुछ प्रोसेसिंग होके आपको अपने आप जो है आपका ऐसा इंटरफेस आपको दिखने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस आप बाहर आ गए हैं और आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो गया है और कुछ भी नहीं करना है गाइस।
ये जो फॉर्म है मैं रात को साढ़े दस बजे अठारह मई को भर रहा था और 18 मई को रात के 10 बजे मैंने फॉर्म फिल कर रहा हूँ और उसके बाद दूसरे दिन गाइस ये जो है मेरा adsense फॉर्म है वो डन हो गया गाइस दूसरे दिन। तो सकते हैं अंडर प्रोसेस है, इन प्रोग्रेस है आपका फॉर्म। अब ऑटोमेटिक ये डन होने वाला है adsense वाला, अगर आपने सही शॉर्ट सब कुछ भरा होगा। उसके बाद ये ऑटोमेटिक जो थर्ड है आपका जो अकाउंट है वो रिव्यू में चले जाएगा और मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा।
यहाँ पे गाइस मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आप जानना चाहते हैं कि जब मोनेटाइजेशन ऑन हो जा, हो जाता है फिर उसके बाद हम लोग को क्या करना रहता है, मोनेटाइजेशन कैसे ऑन करना रहता है, सुपर चैट कैसे ऑन करना रहता है, क्या ये सब भी आप 2021 में कैसे करते हैं जानना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बोलिए, मैं ज़रूर आपके लिए वीडियो बनाकर दूंगा। होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और क्लियर हो गया होगा मोनेटाइजेशन के लिए कैसे अप्लाई करना है। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड thanks for watching.